हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Harsh Verma और आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं HPTU और UIT Shimla के बीच में। ये वीडियो डिटेल्ड रिव्यू होने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कैंपस की। तो UIT Shimla के पास कोई मेन कैंपस नहीं है। UIT Shimla के पास एक बिल्डिंग है जहां सारी पढ़ाई होती है और HPTU के पास टू एकर्स का कैंपस है। अगर UIT Shimla से कंपेयर करें तो HPTU के पास कैंपस अच्छा है। तो अब बात करते हैं फ़ीस के बारे में। UIT Shimla में आपको एडमिशन फ़ीस 72,000 देनी पड़ती है और ओड एंड इवन सेमेस्टर की 48k and 58k पर सेमेस्टर देनी पड़ती है। और HPTU HAMIRPUR मेन आपको 30,000 पर सेमेस्टर फीस पे करनी पड़ेगी। ये सिर्फ ट्यूशन फीस की बात हो रही है। HPTU की फ़ीस UIT Shimla से काफ़ी कम है और क्वालिटी एजुकेशन में भी HPTU UIT Shimla से आगे है। अब बात करते हैं हॉस्टल फैसिलिटी के बारे में। UIT Shimla कोई भी हॉस्टल फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करता है। अगर आप पीजी में रहते हैं तो अराउंड 5000 पर मंथ आपको उसकी कॉस्ट पड़ेगी, पर HAMIRPUR आपको हॉस्टल्स प्रोवाइड करता है। HPTU में हॉस्टल्स आपको 2900 पर सेमेस्टर की कॉस्ट पे पड़ेगा, जो कि अराउंड 5800 पर ईयर कॉस्ट आएगी, जो कि UIT Shimla के पीजी रेंट से बहुत कम है। पीजी रेंट आपको लगभग 50,000 पर ईयर पड़ेगा, तो इस मामले में भी HPTU UIT Shimla से काफ़ी आगे है। अब बात करते हैं प्लेसमेंट्स के बारे में। दोनों ही कॉलेज में ऑन कैंपस प्लेसमेंट मिलती है, मगर UIT Shimla में अराउंड फोर से फाइव बच्चों का पर ब्रांच प्लेसमेंट होता है, वो भी CS या IT branch के स्टूडेंट्स का। और पिछले ईयर का हाईएस्ट पैकेज था 8.1 LPA। अगर आप इस ई या सिविल ब्रांच में एडमिशन लेते हैं तो आपको प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ना के बराबर मिलेगी और CS and IT में भी आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी होना पड़ेगा तब जाके कहीं प्लेसमेंट मिलेगा। अब बात करते हैं HPTU के बारे में। HPTU में प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ UIT Shimla के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी है। अराउंड 50% क्लास को किसी ना किसी कंपनी मेन जॉब मिल ही जाती है। HPTU officially अपना प्लेसमेंट डाटा टू शो नहीं करता, पर मैंने HPTU के काफ़ी स्टूडेंट्स से कांटेक्ट किया के पता किया कि पिछले साल का प्लेसमेंट कैसा था। तो पिछले साल हाईएस्ट पैकेज HPTU में 13 LPA था, जो कि Z Scaler नाम की कंपनी ने दिया था और अराउंड फाइव पा एवरेज पैकेज था। प्लेसमेंट के नज़रिए से भी HPTU UIT से आगे है। अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की। तो ओवरऑल अगर बात करें तो HPTU 100 times better है UIT Shimla से। टोटल फोर साल में आपको UIT Shimla seven से एट लाख की कॉस्ट पर पड़ेगा, इसमें आपका पीजी रेंट इंक्लूडेड है। और HPTU आपको टू लाख से 2.5 लाख तक पड़ेगा।
इसमें आपका हॉस्टल फीस इंक्लूडेड है। टू मेरे हिसाब से और बाकी स्टूडेंट से रिव्यू लेने के बाद में फाइनल कंक्लूजन ये निकलता है कि अगर आपको HPTU या HPTU से एफिलिएटेड कोई भी कॉलेज मिलता है तो आपको उसको चूज़ करना चाहिए, ना कि UIT Shimla को। HPTU की लोअर ब्रांच UIT के CSE के बराबर है, क्योंकि HPTU के पास वेल क्वालिफाइड टीचर्स है जिनके पास एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा है। UIT के मैक्सिमम टीचर्स चितकारा या चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से पास आउट है। इसलिए मेरी एडवाइस ये रहेगी कि UIT Shimla को चूज़ ना करे, क्योंकि यह आपके फ्यूचर का सवाल है।